नमस्कार। हमने पिछले वीडियो में शब्द विचार में विकारी अविकारी शब्द की जानकारी ली है। आज इस वीडियो में हम विकारी शब्द के जो चार प्रकार है उसमें से पहला प्रकार संज्ञा, इसके बारे में विस्तार से देखेंगे। व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा को समझना जरूरी है। संज्ञा मतलब मराठी में नाम कहते हैं और अंग्रेजी में नाउन। अगर आपको ये किसी भी भाषा में परिभाषा, उसके प्रकार, उनका उपयोग समझ में आए तो आप आसानी से दूसरी भाषा का भी व्याकरण समझ पाएंगे। चलिए देखते हैं संज्ञा की परिभाषा। किसी जाति, प्राणी, व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुणधर्म, कर्म, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे मैंने हाथी को देखा, हाथी यह प्राणी का नाम है। दूसरा उदाहरण, राजू किताब पढ़ रहा है। यहाँ पे राजू व्यक्ति का नाम है, किताब वस्तु का नाम है। सोनू पूना में रहती है, तो सोनू व्यक्ति का नाम, पूना किसी किसी जगह का नाम। संज्ञा के पांच प्रकार हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। हम एक एक को विस्तार से समझेंगे। जातिवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से किसी जाति या वर्ग विशेष अथवा एक जैसे अनेक पदार्थों का बोध होता हो वहाँ जातिवाचक संज्ञा होती है। जैसे कि लड़का, आदमी, नदी, दुकान आदि। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जब संज्ञा शब्द से किसी एक वस्तु या व्यक्ति विशेष का बोध हो तो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे गंगा, यमुना, हिमालय आदि। भाववाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से पदार्थ में पाए जाने वाले धर्म का आभास हो उसे भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे गरम, ठंडा, शीतल, शांत, धोखा आदि। समूहवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से किसी समूह विशेष का बोध होता हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। द्रव्यवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से द्रव्य विशेषों का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लोहा, सोना, तांबा, पत्थर आदि।